वेल, दोस्तों अगर आप भी HDFC bank का एक बेस्ट क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हो तो भाई अभी आपके पास बहुत तगड़ी अपॉर्चुनिटी है आप इसको मिस बिल्कुल मत करना। अब इसके पीछे दो रीजन है। सबसे पहले तो भाई HDFC bank ने अपनी वेबसाइट के ऊपर ये मेंशन कर दिया कि अगर आप इनमें से कोई सा भी कार्ड अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको पंद्रह सौ रुपए का गिफ्ट वाउचर प्रोवाइड किया जाएगा। अब यहाँ पे मेन मुद्दा ये नहीं है कि आपको गिफ्ट वाउचर मिल रहा है। मेन मुद्दा ये है कि भाई HDFC bank card apply करने पे आपको वाउचर दे रहा है। ध्यान रखना जब ये वाउचर प्रोवाइड करता है ना तो इसका मतलब ये हुआ कि HDFC bank ये खुद चाह रहा है कि उसके ज्यादा से ज्यादा क्रेडिट कार्ड आउट हो। और दूसरा सबसे बड़ा रीजन भाई देखो अगर आप अभी क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हो तो एक ऐसा ऑफर चला है जिसके तहत आपको ये वाला कार्ड ना लाइफ टाइम भर फ्री मिल सकता है। इसके पीछे कोई टर्म एंड कंडीशन है वो मैं आपको वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा, लेकिन भाई ये बहुत तगड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप इसको भी बिल्कुल मत करना। तो फिर चलो अभी कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे जेन्युइनली बता रहा हूँ, जब आप जाओगे ना HDFC bank की वेबसाइट पे कार्ड को अप्लाई करने के लिए तो HDFC bank आपके सिविल के बेसिस पे डिसाइड करता है कि आपको कौन सा कार्ड प्रोवाइड करना चाहिए। आप ये डिसाइड नहीं करते कि आपको कौन सा कार्ड लेना है। तो भाई देखो ओवरऑल मैं आपको एक आइडिया देता हूं, इसके पास ना टोटल 30 से 40 ऐसे कार्ड है जो कि अप्लाई किए जा सकते हैं, लेकिन भाई इनमें से सिर्फ चार ही कार्ड ऐसे हैं जो कि मेरे को बेस्ट लगते हैं और वो भाई बेनिफिशियल हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे सबसे पहले नंबर पे जो कार्ड आता है वो है HDFC bank का इंडियन ऑयल क्रेडिट कार्ड। अब देखो जैसे कि नाम से पता चल रहा है ये कार्ड मेनली उन लोगों के लिए जिनके फ्यूल स्पेंड बहुत ज्यादा होते हैं। देखो इस कार्ड का यूज करके आप इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप पे पांच परसेंट का कैशबैक ले सकते हो जो कि आपके फ्यूल पॉइंट के रूप में होता है। और अगर आप चाहो तो इस कार्ड के थ्रू एक साल के अंदर टोटल पचास लीटर फ्री फ्यूल अर्न कर सकते हो। अब यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे कार्ड आता है वो है HDFC bank का मनी बैक क्रेडिट कार्ड। अब देखो अगर आप इस कार्ड का इस्तेमाल ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन करते हो तो यहाँ पे आपको हर एक स्पेंड पे अच्छे खासे पॉइंट देखने को मिल जाते हैं और इन रिवॉर्ड पॉइंट को आप रुपए के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो और आपके एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू यहाँ पे जीरो पॉइंट ट्वेंटी पैसे होती है। अब हमारा जो यहाँ पे तीसरे नंबर पे कार्ड आता है वो है HDFC bank का टाटा नियो क्रेडिट कार्ड। अब देखो इसको टाटा नियो के एप्लीकेशन के अंदर टाई अप करके बनाया गया है, लेकिन भाई देखो अगर आप चाहो तो इस कार्ड से अगर आप टाटा नियो के एप्लीकेशन पे शॉपिंग करते हो तो वहां पे आपको मैक्सिमम सेवन परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा। दो परसेंट का कैशबैक बेसिकली आपको एप्लीकेशन के थ्रू मिलता है और आपको इस कार्ड के थ्रू पांच परसेंट का कैशबैक मिलता है। तो इस कार्ड के थ्रू आप मैक्सिमम सेवन परसेंट का कैशबैक ले सकते हो। और इसके साथ साथ इस कार्ड के अंदर आपको नियो कॉइन्स भी देखने को मिलते हैं आपके हर एक स्पेंड पे, और उन नियो कॉइन्स की वैल्यू आपकी एक रुपए के बराबर होती है। अब देखो जो हमारे यहाँ पे लास्ट नंबर पे कार्ड आता है वो है HDFC bank का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड। भाई देखो ये वाला कार्ड ना HDFC bank का सबसे पॉपुलर क्रेडिट कार्ड है और सबसे ज्यादा बेनिफिट आप इस कार्ड के थ्रू उठा सकते हो। देखो इस कार्ड के थ्रू आप Amazon, book my show, Cult Feet, Flipkart, Myntra, Sony Liv, Swiggy, Tata Cliq, Uber and Zomato पे मैक्सिमम पांच परसेंट का कैशबैक उठा सकते हो। बाकी इसके अलावा आपके जितने भी ट्रांजेक्शन होती है उस पर आपको एक परसेंट का कैशबैक दिया जाता है। अब देखो भाई आप ज्यादा कंफ्यूज मत होना, अगर मैं आपको इन चारों कार्ड को सीरीज के अंदर बताऊं तो सबसे पहले आप मिलेनिया कार्ड अप्लाई करना, उसके बाद दूसरे नंबर पे आप टाटा नियो अप्लाई कर सकते हो, तीसरे नंबर पे आप HDFC bank का जो यहाँ पे मनी बैक क्रेडिट कार्ड है वो अप्लाई कर सकते हो, और चौथे नंबर पे आप Indian Oil credit card apply कर सकते हो। तो भाई कार्ड को अप्लाई करने का ऑफिशियल लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखा है, उस पर आप जैसे क्लिक करोगे आप इनकी वेबसाइट पे आ जाओगे। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ डालनी है या फिर आप अपना पैन कार्ड नंबर भी एंटर कर सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा।
उसके बाद आपको व्यू द बेस्ट कार्ड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो बेस्ट कार्ड से पहले आपको यहाँ पे अपनी कुछ पर्सनल डिटेल फिल करनी पड़ेगी, जैसे कि आपका first name, middle name, last name. उसके बाद जेंडर के अंदर आप बता देना मेल हो फीमेल हो या फिर जो भी हो, आप अपनी मर्जी के हिसाब से बता सकते हो। उसके बाद आपका कंप्लीट यहाँ पे पैन नंबर भी देना पड़ेगा, जिसके बेसिस पे ये डिसाइड किया जाएगा कि आपको कौन सा कार्ड देना है। उसके बाद आपको अपनी पर्सनल Email address भी यहाँ पे डालनी पड़ेगी। अब उसके बाद आपको अपनी इंप्लॉयमेंट टाइप भी बतानी पड़ेगी। अब देखो भाई यहाँ पे आपको टोटल पांच ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला salaried, self employed, student, housewife और रिटायर्ड। अब देखो मैं आपको क्लियरली बता देता हूं, अगर आप यहाँ पे सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करते हो ना तभी कार्ड अप्रूवल के चांसेस हाई होते हैं, वरना स्टूडेंट और हाउसवाइफ को यहाँ पे कार्ड मिलता ही नहीं है। और मेक श्योर करना आपकी यहाँ पे मिनिमम से मिनिमम सैलरी तीस हजार से अबव होनी चाहिए, तभी आपको क्रेडिट कार्ड के अप्रूवल मिलते हैं। तो भाई ये छोटे मोटे पॉइंट थे जो कि मैंने आपको क्लियर कर दिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूछ रहा है योर कंपनी नेम। अब देखो भाई कंपनी नाम के अंदर बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि जो दूसरे कोई कंपनी के लिए काम करते होंगे और कुछ लोग अपनी भी कंपनी चलाते होंगे। तो भाई आपका जो भी बिजनेस हो उस बिजनेस का आपको यहाँ पे नाम डाल देना है बेसिकली। उसके बाद आपकी जो करंट डेजिग्नेशन है वो आपको यहाँ पे डालनी है कि भाई आप किस पद पे काम करते हो। उसके बाद अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो आप यहाँ पे दे सकते हो, वरना वो आपका ऑप्शनल है। अब उसके बाद आपको अपना वर्किंग Email address भी देना पड़ेगा। अब देखो भाई कुछ लोगों को अपना वर्किंग Email address नहीं मिल पाता, तो भाई मैं उनसे कहना चाहूंगा अगर आप अपना पर्सनल ईमेल आईडी भी दे देते हो तो वो भी यहाँ पे चल जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपना मेलिंग एड्रेस भी यहाँ पे कंफर्म करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको दो तरह के ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला मैनुअली भी आप करवा सकते हो, वरना यूकी फैक्स से आप ऑनलाइन ही अपना जितना भी एड्रेस वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट करवा सकते हो। हम यहाँ पे अपना मैनुअली चूज करते हैं क्योंकि भाई हमको यहाँ पे एक्यूरेट एड्रेस डालना है, तभी क्रेडिट कार्ड हमारे एड्रेस के अंदर डिलीवर होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एड्रेस लाइन वन टू थ्री, इसके अंदर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस डाल देना है। उसके बाद पिन कोड और सिटी डाल देना और उसके बाद पूछ रहा है रेजिडेंस टाइप, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो आपको पांच से छह ऑप्शन मिल जाते हैं। आप यहाँ पे जिस भी ऑप्शन के साथ कंफर्टेबल हो वो ऑप्शन चूज करके आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूछ रहा है कि जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है क्या वही आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है, तो भाई यहाँ पे आपको येस या फिर नो करके सिंपली उसको चेक बेस्ट ऑफर पे क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमको हमारे एलिजिबिलिटी के हिसाब से इंडियन ऑयल, मिलेनिया और मनी बैक क्रेडिट कार्ड के भी ऑफर आ रहे हैं। अब देखो ये आपकी मर्जी है, आप इनमें से कोई सा भी कार्ड अप्लाई कर सकते हो।
लेकिन अगर मैं आपको पर्सनली बताऊं, देखो अगर आपका फ्यूल स्पेंड बहुत ज्यादा है आप सबसे पहले इंडियन ऑयल की तरफ जाना, और अगर आपका फ्यूल स्पेंड वगैरह ज्यादा नहीं है तो आप बिजनेस मनी बैक की तरफ भी जा सकते हो। और अगर आपके पास ऑप्शन आता है मिलेनिया क्रेडिट कार्ड का, तो भाई आप इन दोनों को छोड़ के, इन तीनों को ही छोड़ के आप उसकी तरफ जाना, क्योंकि उसके बेनिफिट इससे भी ज्यादा है।
अगर मैं यहाँ पे मिलेनिया कार्ड सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो एनुअल फीस है और जो रिन्यूअल फीस है वो भाई बिल्कुल ही जीरो है। ये पहले हमसे हजार रुपए लिए करते थे, लेकिन अभी इन्होंने जीरो कर रखा है क्योंकि इनकी तरफ से एक ऑफर चलाया जा रहा है। यानी कि अगर आप अभी ये वाला कार्ड अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको एक भी पैसे के चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। तो भाई कार्ड को लेने के लिए आपको सिंपली इनकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, उसके बाद गेट दिस कार्ड पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको अपना ऑफिस एड्रेस भी डालना पड़ेगा ताकि आपका ऑफिस वेरिफिकेशन यहाँ पे किया जा सके। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले ऑफिस लाइन वन टू थ्री के अंदर आपको अपना कंप्लीट ऑफिस एड्रेस डाल देना है।
उसके बाद सिटी चूज कर लेना और उसके बाद आपको अपना पिन कोड डाल देना है। उसके बाद आपको अपनी इनकम डिटेल भी देनी पड़ेगी। और भाई मेक श्योर करना कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था आपकी मिनिमम इनकम तीस हजार से अबव होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एग्जाम्पल के लिए अपनी एनुअल इनकम छह लाख रुपए डाल रखी है। उसके बाद सी के वाई सी डिटेल के अंदर आपको अपना कंप्लीट मदर नेम डालना पड़ेगा, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। उसके बाद ये पूछ रहा है कि are you already registered for C K Y C, तो भाई आप इसको भी नो कर देना और उसके नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको उसको भी नो कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको प्रोसीड कर देना है। अब यहां पे आप देख सकते हो आपको दो तरह के ऑप्शन दिए जाते हैं। सबसे पहला आधार बेस्ड ई केवाईसी प्लस आपकी वीडियो केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। और भाई दूसरा ऑप्शन आपके तब काम आएगा जब आपकी वीडियो केवाईसी फेल हो जाती है। लेकिन भाई अभी के लिए हम यहाँ पे अपना पहला ऑप्शन चूज करते हैं e KYC plus video KYC का। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको सबसे पहले अपनी लैंग्वेज को चूज करना पड़ेगा। हमने यहाँ पे लैंग्वेज चूज किया, उसके बाद आपको I agree to UIDAI की टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको प्रोसीड टू ई केवाईसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आधार वेरिफिकेशन के लिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। तो भाई हम यहाँ पे अपना आधार नंबर चूज करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको आधार नंबर आपको कंप्लीट डालना है। उसके बाद सिंपली आपको गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी कुछ टर्म एंड कंडीशन आ रही है, सिंपली आपको इसको एक्सेप्ट करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी वीडियो केवाईसी के लिए आपकी एप्लीकेशन रेडी हो चुकी है। तो सिंपली आपको स्टार्ट वीडियो केवाईसी नाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप जैसी वीडियो केवाईसी के लिए आप इनेबल करते हो आपको यहाँ पे अपनी कैमरे की परमिशन, माइक की परमिशन वगैरह को अलाउ कर देना है। अब कुछ प्रोसेस होने के बाद HDFC bank की तरफ से एक एजेंट आपके साथ कनेक्ट कर दिया जाएगा और जो भी डिटेल आपने यहाँ पे डाल रखी होगी सिंपली आपको वही डिटेल बतानी पड़ेगी। उसके बाद आपको अपना यहाँ पे पैन वेरिफिकेशन भी करवाना पड़ेगा। मेक श्योर करना कि आपके कैमरे से आपके पैन कार्ड की पूरी फोटो यहाँ पे कैप्चर होनी चाहिए और उसके बाद आपको एक सिग्नेचर वेरिफिकेशन भी करवाना पड़ेगा। तो भी पेपर पे साइन करके अपना सिग्नेचर वेरिफिकेशन भी करवा देना। और उसके बाद जो भी आपके मन में क्वेश्चन होते हैं ना, आप इन एजेंट से पूछ सकते हो, आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। और उसके बाद आपकी वीडियो केवाईसी अगर सक्सेसफुल कंप्लीट होती है तो आपके पास भी ऐसा थैंक यू का पेज आ जाएगा।
अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमको कॉन्ग्रेचुलेशन करके मैसेज आ चुका है कि जो हमारा HDFC का मिलेनिया कार्ड है वो सक्सेसफुल अप्लाई हो चुका है।
और भाई देखो कार्ड अप्लाई हो जाने के बाद ना आपको यहाँ पे मिनिमम पांच से सात दिनों का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद जो फिजिकल कार्ड है वो आपके एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा। और अगर आपका कार्ड इंस्टेंट अप्रूव हो जाता है तो आपको वो वर्चुअल फॉर्मेट के अंदर भी मिल जाएगा, जिसका यूज अगर आप चाहो तो इंस्टेंट कर सकते हो। आप उसकी ऑनलाइन और इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन को एक्टिवेट कर लेना, लेकिन उससे पहले। और उसके बाद आपको HDFC के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, जहां से आप इस कार्ड को मैनेज भी कर सकते हो, ट्रैक भी कर सकते हो। तो दोस्तों इतना था इस वीडियो के अंदर। मेक श्योर वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और भाई एक बार मेरे को कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इनमें से कौन सा कार्ड बेस्ट लगा और आप किसको अप्लाई करना चाहते हो। बाकी इस वाली वीडियो पे क्लिक करके आप देख सकते हो कैसे मैंने घर बैठे बैठे जीरो सिविल स्कोर पे एसबीआई का क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर लिया था।